हेलो अब्रिमार वेल्कम तो मैं चैनल इजी कुकिंग आज हमने बनाई है कस्टड कुकिज यह बहुत ही लाइट कुकिज है और बहुत ही एजी तरीके से बनती है तो चलिए इसको बना लेते हैं कस्टड कुकिज बनाने के लिए हम एक बड़े बाउल में यह आधा कप घी डालेंगे यह मेरे पास मेल्टिट घी है अब हम इसमें एड करेंगे आधा कप चीनी फिर हम इसको मिक्स कर देंगे फिर हम इसमें आधा कप चीनी और डालेंगे ये टोटल एक कपचीनी है, इसको हम बीट करेंगे, इतना बीट करेंगे कि ये क्रीम जैसा दिखने लगे, ये देखिए, मैंने इसको 10-15 मिनिट तक बीट किया है, ये एकदम से क्रीमी हो गया है, अब हम एक सिवर रखेंगे अपने बाउल पे और उसमें डालेंगे हम एक माटे की तरह दिखने लग जाएगा, फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच मिल्क पाउडर, मिल्क पाउडर से टेस्ट अच्छा आता है, अब हम इसको हातों से अच्छे से मैश करेंगे, और इसको बाइंड कर लेंगे, इस तरह से मैंने बाइंड करके एक सरफेस पे निक करके उसके ऊपर टूटी फ्रूटी रखेंगे और इसको बेक करेंगे, 180 डिग्री पे, 10 मिनट के लिए, यह देखिए हमारी कुकीज बेक हो गई है, और यह कितनी सुंदर लग रही हैं, कितनी लाइट बनी है, अगर आपको मेरी राश्पी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक्ट